Hey guys, welcome to my channel Study Junction और आज की वीडियो में मैं आपको chapter 10 circles के कुछ important questions mark कराऊंगी NCRT की book से So मैं यहाँ पर questions आपको बताऊंगी And आप अपनी book पर side by side questions को mark कर सकते हैं ताकि जब आप revise करो इन questions को तो आपको chapter को तो आपको पता हो कि आपको कौन से questions पर ज़्यादा focus करना है तो मैं पहले आपको इसकी एक ही exercise है या I think two exercises है जो exercises में से questions बता देती हूँ फिर उसके बाद आपको examples भी mark करवा दूँगी And जो भी बीच में अगर objective questions लगेंगे आ सकते हैं भी मैं आपको side by side बता दूँगी तो हम start करते हैं सबसे पहले इसमें definitions थोड़ी ज़ाद है And एक और चीज़ आपको बहुत important है आपके लिए वो जब आता है तो मैं बताती हूँ And theorems इसमें दो theorems है दोनों आपको अच्छी तरह कर लेनी है दोनों ही theorems important है अभी exercise 10.1 तो आप वैसे भी एक बर अगा आप कर लोगे तो इसमें आपको problem नहीं होगी definitions के based पर ही questions है fill in the blank से तो यह आप एक बर कर लेना ठीक है आ सकता है क्योंकि objective questions ही है And MCQ जो दिया हुए तो आपको करना ही करना है इसे तो आई रहे है हाँ इस topic की मैं बात करी थी 10.3 number of tangents from a point of circle यह बहुत important है इसके जो case 1, case 2 case थें तीनों अच्छी तरह आपको याद कर लेने है दिमाग में रखने है ठीक है क्योंकि objective में आप से MCQ में fill in the blank में यह definitely पूच सकते है तीनों cases के बारे में आपको पता होना चाहिए और जितनी भी इस chapter में definitions आपको read कर ही होनी चाहिए और यह आपका second theorem आगया है तो बहुत ही important है तो इसको अच्छी तरह कर लेना उसके बाद अब इसके जो हम जलते हैं exercise 10.2 पर यह है इसकी exercise 10.2 इसमें से यह पहले जो तीन objective questions हैं आप एक बार कर सकते हो ठीक है ऐसे ही questions board में भी आएंगे objective में तो fourth, fifth and sixth तीनों ही काफी ज्यादा important questions है तो तीनों को आप mark कर के रख लो बहुत important है उसके बाद जो आपका question 9th है this is very very important very very important क्योंकि यह sample paper में भी question होता है board के paper में भी आता रहता है यह हर alternate year में यह वाला question तो इसको आप mark कर के लख लो पूरी exercise में से अगर सबसे जादा कोई important question है तो वो यह 9th question है यह figure 10.13 सबसे जादा important question है पूरे chapter में तो इसे अच्छी तरह mark कर लो इसको कर लो उसके बाद आपके 12th and 13th दोनों बहुत important है यह भी question काफी आते है 12th तो आपने देखा भी होगा कई forms में यह आपकी 2 marks में भी बहुत आता है यह 12th वाला question उसके बाद 13th जो है 4th, 5th, 6th, 8th, 9th, 12th, 13th तो यह 5-6 questions है इसको अच्छी तरह कर लो यह repeat होते हैं काफी इस में तो circles में तो यही questions को repeat करके थोड़ा-थोड़ा change करके डालते हैं हर साल ठीक है आपको examples जो है इसकी 3 ही examples है तीनों बहुत ज़ादा important है especially जो आपका second और third है यह तो बहुत ही important है यह भी वो लोग डालते रहते हैं board बहुत ज़ादा important है second one and third one उससे भी ज़्यादा important है अच्छी तरह इस question को समझ लो इसके काफी सारे methods भी है पहले-पहले समझने में इसको थोड़ा time लगता है इसी के base पर मैंने आपको बताया कि exercise में से कौन से important है example में से कौन से and also objective के लिए मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई जैसे वो case 1, case 2, case 3 वाला and definitions जो भी है वो तो exercise first में ही काफी cover हो जाएगी तो यह थे हमारे circle chapter के important questions NCRT book से so I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी है hit that like button and also subscribe to my channel I would see you all in the next video till then goodbye